हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है आपको बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। बात करें हम किंडरगार्टन की या फिर हो class 12th, यहां पर आपको सारे क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं बिल्कुल ही फ्री में। यहां पर आपको किसी भी तरीके के चार्ज करने की, चार्ज आपसे नहीं किया जाता, किसी तरीके की पेमेंट आपको नहीं करनी होती, बस आपको वीडियोस को देखना है, पढ़ाई करनी है और एग्जामिनेशन में रॉक करना है। मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का class 12th biology NCERT Exemplar की सीरीज में, जहां आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे अपने Chapter नंबर 15 से short answer type questions. Chapter number 15 जो कि हमारा सेकंड लास्ट चैप्टर है class 12th biology में, that is की biodiversity and conservation, इसके शॉर्ट आंसर पे आज हम आ पहुंचे हैं। तो इस चैप्टर के माइंड मैप को हमने देखा है, एमसीक्यूज वेरी शॉर्ट, शॉर्ट को देखना है, देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे कौन-कौन से सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं। हम देखेंगे कि किस तरीके से हम उन क्वेश्चन का आंसर करते हैं, क्या हमारा वर्ड लिमिट होना चाहिए, एन नंबर ऑफ थिंग्स जो भी हैं हम सबके बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं। NCERT Exemplar में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में, उन सारे क्वेश्चंस को आज हम सॉल्व करने वाले हैं। तो एक एक करके शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है। चैप्टर बहुत ही मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान चैप्टर है। ध्यान से अगर एक बार देख लिया तो मुझे नहीं लगता कि इसको दोबारा कभी भूल पाओगे। मतलब, अ, बहुत इतना ही आसान है कि एक बार अगर हम इसे सही से देख लें तो हम इसे फिर भूल नहीं पाएंगे, ये इतना आसान है। तो पहला सवाल क्या है हमारे सामने? फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। क्या कहता है? कहता है, एक नजर डालेंगे, कहता है कुछ ऐसा कि how is the presently occurring species extinction differ from the earlier mass extinction. मतलब कहने का है कि हम देख रहे हैं, ये चीज जानते हैं और काफी, अ, जूनियर क्लासेस से हमने इन सब चीजों के बारे में डिस्कस किया है। क्या है तो भाई, अ, बचपन में जब हम बहुत छोटे थे तभी हमें बताया गया था कि कुछ इंडेंजर्ड स्पीशीज होते हैं, ऐसे स्पीशीज जो एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। कहने का मतलब है कि उनकी संख्या बहुत ही कम है, तो उनको एक्स्ट्रा केयर के साथ रखा जाता है। और बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो एक समय तो वो इस धरती पर पाए जाते थे, लेकिन आज के समय की अगर हम बात करें तो वो यहां नहीं पाए जाते। तो वैसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग एक्सटिंक्ट, अ, कैटेगरी में डालते हैं। क्वेश्चन हमारा कुछ ऐसा है कि how is the presently, presently occurring species extinction. तो आज के समय में जो हमें स्पीशीज में एक्सटिंक्शन देखने को मिल रहा है, आज के समय में जो स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, गायब हो रहे हैं धरती से, वो किस तरीके से different from the earlier mass extinction, वो किस तरीके से पहले, अ, जो मास एक्सटिंक्शन होता था उससे अलग है।
राइट, समझ में आ गया डिफरेंस कि आज का, आज के समय का एक्सटिंक्शन पहले के समय के एक्सटिंक्शन के मुकाबले किस तरीके से डिफर करता है। दो तीन चीजें हैं बहुत ही कॉमन है, आसानी से हम इसको समझ सकते हैं। पहली चीज पे अगर हम नजर डालें तो बहुत पहले, जो ये पहले की बात कर रहा है, ऐसा नहीं पहले का मतलब है कि ये छह महीने पहले की बात कर रहा है या दो साल, दस साल, पांच साल पहले की बात कर रहा है। अर्लियर मास एक्सटिंक्शन मतलब कि बहुत ही समय पहले की बात है, ये हजारों साल पहले तक की बात को भी ये कर रहा है। तो कहने का मतलब है कि बहुत पहले जो एक्सटिंक्शन होता था, जो मास एक्सटिंक्शन यहां पे लिखा हुआ है, इसके कहने का मतलब यह है कि पहले इंसान को अपने काम से काम होता था, मतलब कि बहुत ही आ, हमारा साइंस उतना ज्यादा डेवलप नहीं था, साइंस तो बाद में आया। पहली बात है कि पॉपुलेशन उतना ज्यादा नहीं था, पॉपुलेशन उतना ज्यादा नहीं था, लोग कम थे धरती पे। तो धरती पे इंसान जब कम थे तो ये कम इंसान को फूड जो है वो कम चाहिए होता था, इनको रहने का छोटा सा जगह में वो सेटिस्फाइड थे कि हाँ यहाँ वो रह सकते हैं। समय के साथ जब पॉपुलेशन बढ़ता गया, लोग बढ़ते गए, तो लोगों को अपने अपना घर बनाने के लिए उन्हें जंगलों को काट उनने जंगलों को काटना शुरू किया। इस बढ़ते पॉपुलेशन को जरूरत थी कि वो अपना पेट भी भर सके, तो इसने क्या किया कि इसने जंगल काटे, वहां खेती करना शुरू किया। तो अपने यूज के लिए बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज को क्या किया, इंसानों ने बर्बाद करना शुरू किया। पहले क्या होता था, पहले के एक्सटिंक्शन को अगर हम ध्यान में देखें तो पहले के एक्सटिंक्शन कैसे होते थे, जब किसी का कोई इंटरफेयर नहीं था तो वो सारी चीजें नेचुरली होती थी। अगर हम यहां पर अगर हम दो कॉलम ऐसे बनाएं, एक तरफ अगर हम लोग प्रेजेंटली यहां पर ऐसे रख दें कि प्रेजेंटली अकरिंग स्पीशीज एक्सटिंक्शन ऐसे करके यहां पे लिख दें, और इधर अगर हम लोग लिख दें कि अर्लियर एक्सटिंक्शन, अर्लियर एक्सटिंक्शन, तो दो तीन चीजें हैं बहुत आसानी से रिलेट कर पाओगे। एक तो है कि यहां पर इंसानों का इंटरफेयर आ गया, ह्यूमन ह्यूमंस ने ह्यूमन इंटरफेयर यहां पर देखने को मिला, ठीक है। इस समय इंसानों का उतना इस पे कोई मतलब नहीं था। तो यहां पर क्या है, आपको क्या देखने को मिला, तो यहां पर कुछ तो ऐसा नेचुरली कुछ हुआ होगा, नेचुरली कुछ तो हुआ होगा, नेचुरल कैलेमिटी इस तरीके की कुछ चीजें हुई होंगी, जैसे कि हम कह सकते हैं कि अर्थक्वेक, लैंडस्लाइड्स, हम कह सकते हैं कि लाइक लैंडस्लाइड्स, और हम कह सकते हैं कि आ, क्या कहते हैं, आ, बहुत किसी गजब तरीके का फ्लड का आना, इस तरीके की कोई चीजें, वोल्केनिक इरप्शंस, इस तरीके की चीजों से क्या हो सकता है कि कोई स्पीशीज है वो एक्सटिंक्ट कर गया, राइट। इस वाले केस में है, अभी के समय में क्या है कि इंसान ने अपने जरूरत के अकॉर्डिंग क्या है कि चीजों को नेचर से खींचना चाहा। तो उस चक्कर में क्या है कि बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स जो थे इंक्लूड तुम कर सकते हो इसमें किसमें, तो ऐसा नहीं कि स्पीशीज की बात कर रहे हैं तो हम किसी एनिमल स्पीशीज की ही बात कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। स्पीशीज की बात कर रहे हैं तो हम इसमें प्लांट्स को भी रखेंगे, प्लांट्स के भी स्पीशीज को रखेंगे, हम इसमें किंगडम एनिमेलिया के एनिमेलिया में पाए जाने वाले भी अलग-अलग जितने भी स्पीशीज हैं हम उन सबको यहाँ पर रखने वाले हैं। तो बहुत सारे यहाँ पर स्पीशीज को इंसान ने अपने यूज़ के अकॉर्डिंग यूज़ करना शुरू किया, तो धीरे-धीरे इनकी संख्या जो है वो कम होनी शुरू हो गई एंड फाइनली ये धरती से गायब हो गए। लेकिन अब क्या है, अब कुछ सीन ऐसा है कि इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स को बचाने के लिए बहुत सारी चीज़ें जैसे कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं हमारे पास, इस तरीके की चीज़ों को, चीज़ों को पे काम कर रही है हमारी गवर्नमेंट। वहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म को रखा जाता है, वहाँ पे प्रॉपर केयर उनको दिया जाता है, तो अब चीज़ें थोड़ी बेटर है। लेकिन ये हमारे पास अगर हम कंपेयर करें तो ये हमारे पास एक छोटा सा कंपैरिजन है। कंपैरिजन बस इतना सा है कि अगर हम बात करें तो earlier mass extinction was due to the natural causes like the flood, uh, volcanic eruptions etcetera, but presently occurring extinction is ten to, uh, sorry, is hundred to thousand times faster than the earlier times and it due to the interference of the humans. तो इंसानों के इंटरफेरेंस के कारण ये सारी चीजें हो रही हैं। काफी आसान क्वेश्चन था, आप इसको बहुत ही आसानी से याद कर सकते हो। याद करने का इसमें है ही नहीं कुछ, कॉमन सेंस की जरूरत है थोड़ी सी। एक बार हमने देख लिया, अब हम इसका आंसर कर सकते हैं, राइट। तो इसको भी आप नोट कर लोगे, आप इसको स्क्रीनशॉट निकाल लोगे, फिर हम आगे चलेंगे, देखेंगे हम अपने अगले सवाल में कि क्वेश्चन नंबर टू में हमसे क्या पूछा जा रहा है, राइट। तो ये आ गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर टू, एक बार नजर डालेंगे इस पे। तो क्वेश्चन नंबर टू हमसे कहता है कि of the four major causes for the loss of biodiversity. तो biodiversity की अगर लॉस की बात करें, लॉस ऑफ biodiversity की बात करें भाई, तो सबसे पहले तो biodiversity क्या है ये भी आपको जानना चाहिए। तो biodiversity आप जानते हैं कि डाइवर्सिटी जब लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो इतना बार आपको देखने को मिल रहा है, एन नंबर ऑफ स्पीशीज है यहाँ पे आज के समय में 1.7 टू 1.8 मिलियंस ऑफ स्पीशीज हैं। नोन स्पीशीज की बात हम कर रहे हैं कि इतने स्पीशीज के बारे में हम जानते हैं, और आज भी कोई ना कोई नया स्पीशीज मिल ही जाता है। तो कहने का मतलब है कि बहुत सारे स्पीशीज हैं। तो ये जो स्पीशीज हैं, इतना बड़ा डाइवर्सिटी है हमारा बायोलॉजिकल वर्ल्ड में, तो ये biodiversity हो गया। सिंपल वर्ड्स में हम इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो biodiversity का लॉस होना मतलब biodiversity का कमना, लॉस ऑफ biodiversity जो है उसके लिए चार मेजर कॉजेज हैं, चार कारणों से होता है। वो चार कारण है alien species invasion, habitat loss and fragmentation, over exploitation and co extinction. ये कुछ चीजें हैं जिनके कारण हमें biodiversity में लॉस देखने को मिलता है। क्वेश्चन हमारा यह है कि इन चारों में से which according to you is the major cause of loss of biodiversity, give reasons in support. तो सवाल बस इतना सा है कि ये जो चार हमारे पास है, alien species invention, invasion, habitat loss and fragmentation, over exploitation and co extinction, इसमें से इन चार में से आपको क्या लगता है कौन है जो मेजर कॉज है इस लॉस इन Biodiversity का? तो देखिए हमारे अकॉर्डिंग जो है ये हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन जो है ना, ये जो है ये मेजर कॉज है हमारे लॉस इन Biodiversity का। अब ऐसा आप क्यों कह रहे हैं? तो कहता है कि loss and fragmentation is the major cause of this problem because this cause depletion of the natural resources leading to the scarcity of food for living and wildlife. अब वही चीज है कि समय के साथ क्या है कि हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, अब ये कैसे हो रहा है तो देखिए समय के साथ दो तीन चीजें हैं। एक है कि पॉपुलेशन का बढ़ना, कुल मिला के बातें उधर ही की उधर ही आ जाएंगी, चीजें हम सब जान रहे हैं। पॉपुलेशन का बढ़ना, पॉपुलेशन का बढ़ना, डिमांड का बढ़ना, डिमांड का बढ़ना, हमारा नेचुरल रिसोर्स के साथ खेल का बढ़ना। कहने का मतलब है कि पॉपुलेशन का बढ़ना, एज ए रिजल्ट डिमांड का बढ़ना, डिमांड का बढ़ना, और डिमांड के बढ़ने के साथ साथ क्या हो रहा है यहाँ पे, तो जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं हमारे पास, इन नेचुरल रिसोर्सेज का जो यूज है उस यूज का बढ़ना। एज ए रिजल्ट क्या हो रहा है कि एक समय के बाद ये जितने नेचुरल रिसोर्स हैं हमारे पास वो धीरे-धीरे घटते जा रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि हमें यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, लॉस ऑफ नेचुरल रिसोर्स भी हमको देखने को मिल रहा है, कोई इसमें डाउट नहीं है। इन सब चीज़ों के मुकाबले क्या है कि जैसे कि, अ, नेचुरल रिसोर्स जैसे जैसे जाएगा हमारा क्या है कि हमें, अ, आज तो हमें नहीं समझ में आ रहा, लेकिन क्या है कि प्रॉब्लम बढ़ती चली जाती है। फॉर एग्जांपल कि अगर, अ, बहुत सारे हमने, अ, एक था कि, अ, फॉरेस्ट एरिया जैसा वो एक छोटा सा जगह था, बहुत सारे पेड़ वहाँ पर थे। हमने क्या किया कि, अ, छोटा सा जगह था, हमें कॉलोनी बसानी थी, हमें कॉलोनी बसानी थी क्योंकि हमारा ये जो शहर था ना ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहा था। तो हमने किया कुछ ऐसा कि उन सारे पेड़ पौधों को हमने काट दिया। काटने के बाद हमने क्या किया कि उसमें क्या है कि कुछ लोगों ने, अ, अ, एडवांस पेमेंट किया और क्या है कि कोई कंपनी है, कोई प्राइवेट कंपनी है, उसने क्या किया कि वहाँ पर एक कॉलोनी बनाना शुरू किया। उस कॉलोनी के बनने से क्या होता है कि एक समय जो वहाँ पर इतने सारे पेड़ थे, पेड़ के होने से क्या था कि पेड़ जो था वो एटमॉस्फेयर में मौजूद कार्बन को खींच लेता था, कार्बन डाइऑक्साइड को वो खींच लेता था for photosynthesis and, and finally हमें वो ऑक्सीजन दे रहा था। हमारे इन्वायरमेंट भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेश था। तो उसके कमी के कारण क्या हो कि अमाउंट ऑफ कार्बन भी जो इस एरिया में है वो बढ़ गया। इस तरीके की नंबर ऑफ थिंग्स हमें देखने को मिला। धीरे धीरे क्या होता है, Biodiversity का लॉस होता हुआ हमें दिखता है। वही कह रहा है कि habitat loss and fragmentation is the major cause of this problem because this causes depletion of the natural resources leading to the scarcity of food for living wildlife. The tropical rainforest reduced to 6%. It reduced to 6% from 14%. तो 14 से 6% तक जाना बहुत ही बड़ा लॉस होता है of the total earth surface. तो ये इस क्वेश्चन के लिए छोटा सा आंसर हो जाएगा शॉर्ट आंसर के लिए। तो आप इसको भी नोट करेंगे, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकालेंगे।
किसी तरीके का डाउट मन में आ रहा है, चिंता हो रही है, लग रहा है कि हमें नहीं समझ में आया, हो सकता है एग्जाम में पूछाएगा तो हम किस तरीके से आंसर करेंगे, मन थोड़ा घबरा रहा है, तो इस तरीके की अगर चीज़ें होती हैं तो आपके लिए कमेंट बॉक्स बिल्कुल खुला है, आप वहां पर जाकर के अपने सारे डाउट्स को पूछ सकते हैं। We will try our best कि आपके सारे डाउट्स को क्लियर किया जाए, क्योंकि फाइनली आपका रिजल्ट अच्छा होगा तो हमारा भी दिल अच्छा होगा। हम जो मेहनत कर रहे हैं ये हमारे लिए भी आ, बहुत अच्छा लगेगा हमें भी। सो एग्जामिनेशन में तो रॉक करना ही करना है, अपने कैरियर में बहुत अच्छा करना है। फिलहाल इसको नोट करें और हम चलेंगे इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, देखेंगे कि हमारा तीसरा सवाल हमसे क्या कहता है। सो, यहां पर आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या है एक नजर डालेंगे। कहता है कि discuss one example, discuss one example based on your day to day observations. तो क्या करना है हमें, डिस्कस करना है एक example, discuss one example based on your day to day observation. तो देखिए चैप्टर क्या है, क्या पूछ रहा है, डे टू डे ऑब्जर्वेशन के पे हमें इस क्वेश्चन का आंसर करना है। अब इसको अगर हम बुक में खोजने जाएं तो क्या हमें ये मिलेगा, और ये क्या हमारी बुद्धिमानी है कि हम इस तरीके के क्वेश्चंस के आंसर के लिए हम किसी बुक में जाएं। क्वेश्चन अगर बोल दे रहा है डे टू डे लाइफ तो आपको दिखना चाहिए कि हमारे अगल बगल होने वाली चीजों के बारे में बात की जा रही है। पॉइंट ये है कि class 12th में हम पढ़ रहे हैं, class 12th हमारा कंप्लीट होने के कगार पे खड़ा है, बस एक दो महीने के बाद हमारे बोर्ड के एग्जाम हो जाएंगे और फिर हम आ, class 12 से निकल करके हम किसी कॉलेज में एडमिशन लेने वाले हैं। तो क्वेश्चन हमारा यही है कि आ, एक एग्जाम्पल लेकर के हमें देखना है जो कि हमारे डे टू डे ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड हो, showing how the loss of one species may lead to the extinction to extinction of another. कहने का मतलब है कि किस किस तरीके से एक स्पीशीज का आ, जाना दूसरे के एक्सटिंक्शन का कारण बन सकता है। बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। फॉर एग्जाम्पल इसको ऐसे समझते हैं, पहले समझने के लिए हम कुछ ऐसा लेते हैं कि लाइक क्या था कि दो दोस्त हैं, दो दोस्त हैं, दो दोस्त हैं तो क्या है भाई, अब दो दोस्त हैं तो कहना है कि <clears throat> दोनों का सुबह उठना साथ है, दोनों का खाना पीना साथ है, दोनों का स्कूल जाना साथ है, स्कूल से शाम को आना साथ है, शाम को खेलने जाना साथ है, अगर कहीं पार्टी में जा रहे हैं तो हम साथ हैं, अगर हमने शर्ट खरीदा तो मेरे दोस्त ने भी सेम वही शर्ट खरीदा, हमारे बीच ये बॉन्डिंग है। तो मतलब एक समझने के लिए बोल रहे हैं, तो एक और दूसरा जो है दोनों एक दूसरे पे आ, दोनों में इस तरीके की बॉन्डिंग है। अब इसी बीच तुम ऐसा मान लो कि एक दोस्त जो है वो किसी कारणवश फॉर एग्जाम्पल की वो आ, उसके पापा का गवर्नमेंट जॉब है, फॉर एग्जाम्पल हमने मान लिया, और उसका क्या है कि आ, उसके पापा का ट्रांसफर हो जाता है। अब उसके पापा का ट्रांसफर हो जाता है किसी दूसरे शहर में, तो वो दोस्त जो दो दोस्त थे जिनका सुबह से शाम तक का हर एक मिनट साथ में बीतता था, अब वो दोस्त जो हैं वो दो अलग-अलग शहर में रह रहे हैं। समझने के लिए है ये। तो ऐसे क्या होगा, ना तो उस दोस्त को मन लगेगा उधर, ना इस दोस्त को मन लगेगा, दोनों में जो एक्टिवनेस हमें हर दिन सुबह से शाम तक प्रतिदिन देखने को मिलता था, वो सारी चीजें अब हमें देखने को नहीं मिलेंगी। ये भी उदास बैठता है दिन भर घर में, वो भी उदास बैठता है दिन भर घर में। स्कूल जाना है तो गया आया, खेलने को भी नहीं जाता, फिर अगले दिन स्कूल जाता है, आकर के चुपचाप घर में बैठता है। मतलब कहने का कि दोनों एक, दोनों का एक दूसरे से दूर जाना दोनों के लिए काइंड ऑफ कैसा है, तो दोनों के लिए अच्छा नहीं है, दोनों बहुत ही उदास हैं, तो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है क्योंकि एक दूसरे का साथ इन्हें इतना पसंद है। सेम इन केस, इस केस में आ गया है कुछ ऐसा कि दो स्पेशीज हैं जो अपने लाइफ को स्मूथ बनाने के लिए, अपने डेली लाइफ को स्मूथ बनाने के लिए एक दूसरे की इन्हें जरूरत पड़ती ही है, ठीक है। अब एक काम करो कि जैसे कि एक एग्जाम्पल हमने कभी देखा था, एग्जाम्पल हमने क्या देखा था, तो एग्जाम्पल चलते हैं हम अपने चैप्टर नंबर टू के तरफ, और चैप्टर नंबर टू में जहां हमने sexual reproduction in flowering plant को डिस्कस किया था, उस चैप्टर में हम जब डिस्कस कर रहे थे पॉलिनेशन वाले पार्ट को, पॉलिनेशन वाले पार्ट के बाद हमने देखा था एजेंट ऑफ पॉलिनेशन वाले पार्ट को। फिर वहां पर एक टॉपिक आया था that is की दो लिविंग ऑर्गेनिज्म हमें देखने को मिले थे, एक था हमारे पास मोथ और दूसरा हमें देखने को मिला था यूका। इन दोनों की खास बात यह है कि दोनों एक दूसरे पे इस कदर डिपेंड करते हैं कि मोथ को अगर अपना एग ले करना होता है तो वो इस यूका के ऊपर आकर के करता है। तो यूका ने क्या किया, यूका ने मोथ को सपोर्ट किया कि चलो कोई बात नहीं, तुम अपना एग जो है वो मेरे आ, मेरे ऊपर डाल सकते हो। तो मोथ इससे क्या हुआ, मोथ ने जब एग लेंग इधर किया तो मोथ की संख्या बढ़ी, तो मोथ के लिए फायदे का सौदा है। साथ साथ क्या हुआ, यूका ने, मोथ ने कहा कि तुम मेरे लिए इतना कर रहे हो तो मैं भी तुम्हारे लिए कुछ तो करूंगा। तो यूका के लिए मोथ ने क्या किया, मोथ ने यूका का जो पॉलन था उसको उठाया और दूसरे प्लांट तक ले गया। कहने का मतलब है कि यूका का इसने क्या करवा दिया, पॉलिनेशन करवा दिया। यूका के लिए ये पॉलिनेटिंग एजेंट बनकर के सामने आया। यूका ने मोथ को सपोर्ट किया, मोथ ने यूका को सपोर्ट किया, दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करके लाइफ आसानी से बिता रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल एक समय आता है, मान लो कि ये जो मोथ है ये मोथ अब नहीं रहा, मोथ खत्म हो गया, तो अब यूका के लिए कौन करवाएगा पॉलिनेशन? तो हो सकता है यूका के जान, मोथ के जाने से ये यूका भी जो है ये एक समय के लिए गायब हो जाए, राइट। तो मोथ के जाने से एक समय के लिए यूका भी गायब हो जाए, ऐसा हो सकता है। तो वही कहने का मतलब है कि एक दूसरे पे इनकी डिपेंडेंसी है। कॉमन एग्जाम्पल है हमारा, हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। कहते हैं example of the plant pollinator relationship. In this case if the either one of them gets extinct, it results in the ultimate extinction of the other. तो इसके कारण क्या होगा, दूसरे का एक्सटिंक्शन होना है। This phenomenon is called co extinction. और इस फेनोमेनन को हम क्या कहते हैं, और इस फेनोमेनन को हम को एक्सटिंक्शन का नाम देते हैं। प्यारा सा आंसर हमारा, मुझे लग रहा है कि समझ में भी आ रहा है आपको। नहीं समझ में आ रहा है, अगेन आपसे मैं बोलूंगा कि प्लीज कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछें इन सारे डाउट्स को।
फिर आगे चलते हैं, देखते हैं कि हमारे क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या पूछा गया है। यहाँ पर आ, काफी आसान था ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या पूछ रहा है, एक नजर इधर डालेंगे तो क्वेश्चन नंबर फोर हमारे सामने आ चुका है। क्या कहता है ये क्वेश्चन नंबर फोर हमारा? कहता है कि species area curve is drawn by plotting the number of species against the area. दो चीजें हैं हमारे पास, क्या है, कौन सा कर्व बनाना है, तो स्पेशीज एरिया कर्व बनाना है। एक तरफ हम स्पेशीज को रखेंगे एक एक्सेस पे, दूसरे स्पेशीज पे हम लोग एरिया को रखने वाले। Is drawn by plotting the number of species against the area. तो स्पेशीज और एरिया, ठीक है। How is that when a very large area is considered the slope is steeper than for the smaller area. तो कहने का मतलब है कि दो केस है हमारे पास। अगर एक हमारे पास है लार्ज एरिया, एक कह रहा है हमारे पास है लार्ज एरिया और एक है हमारे पास कह रहा है क्या है स्मॉलर एरिया, ठीक है। अब देखिए कितना कॉमन सा ये सारी ये सारे जो डिस्कशंस हैं वो कितने कॉमन हैं और कितना हम इसके बारे में ऑलरेडी जान रहे हैं। बस थोड़ा सा है कि एक, एक छोटी सी चिंगारी की ज़रूरत है, फिर आग तो हम लगा ही देंगे, वही वाला केस है कि थोड़ा सा अगर हम इसमें नज़र डालें फिर तो इस चैप्टर से जो भी पूछा जाएगा हम बहुत ही अच्छे से आंसर करने वाले हैं। कह रहा है how it is that when the very when a very large area is considered the slope is steeper than for the smaller area. कहने का मतलब है कि लार्ज एरिया में जो है इज लार्ज एरिया में हमें जो है वो स्टेप ज्यादा देखने को मिलेगा। This is the more steeper. अब ऐसा ये क्यों कहता है? क्योंकि लार्ज एरिया की अगर हम चलेंगे करेंगे बात, तो अगर हम ऐसे समझें तो इसको एक एग्जाम्पल के समझने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल हम लेते हैं बच्चों वाला, बच्चों वाला एग्जाम्पल जो बचपन से हमने पढ़ा है। कहानी है एक बहुत ही छोटी सी कहानी है, छोटी सी कि एक था एक छोटा सा कुआं। इस कुएं में रहता था एक मेंढक। मेंढक वहां पर अकेले रहता था। तो मेंढक को लगता था कि इस दुनिया में कोई नहीं है, जो हूं सो मैं हूं, मेरे अलावा कोई नहीं है, यही एक छोटी सी दुनिया है और इसका राजा मैं हूं, क्योंकि जो है सो मैं ही हूं। लेकिन एक समय ऐसा आता है कि उस मेंढक को मौका मिलता है कि वो किसी बड़े तालाब में जा सके। जब वो बड़े तालाब में जाता है तब उसको दिखता है कि सिर्फ वो नहीं है, उसके अलावा बहुत सारी मछलियां हैं, बहुत अलग-अलग लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तब उसको समझ में आता है कि नहीं, दुनिया काफी बड़ी है और बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। तो स्पेशीज की संख्या उसको बढ़ती हुई दिखाई दी। तो कहने का मतलब है कि जब हम एरिया को बढ़ाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि हमको नंबर ऑफ स्पेशीज जो है वो ज्यादा देखने को मिलेंगे। और यही वो ग्राफ दिखाना चाह रहा है कि मतलब है कि मान लो कि इतना सा कोई एरिया है, इसमें एक species A, species B, species C, D, E हमें यहाँ देखने को मिला। हमने एरिया थोड़ा बड़ा कर दिया क्योंकि इस वाले जगह पर जो था ना स्पेशीज एफ था, इस वाले जगह पर जी, इधर एच, इधर आई और इधर जे, के, L, इस तरीके से बहुत सारे स्पीशीज थे। तो हमने इतने से स्पीशीज, इतने से एरिया को लिया तो हमें एक दो तीन चार पांच स्पीशीज देखने को मिले। हमने अब एरिया बढ़ा दिया और हम इतने एरिया में स्टडी कर रहे हैं, तो पांच हमें थे ना, तो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, अब हमें बारह स्पीशीज यहाँ देखने को मिल रहे हैं। तो वही कहने का मतलब है कि जब एरिया बढ़ाएंगे तो नंबर ऑफ स्पीशीज बढ़ने वाला है। कह रहा है according to the Alexander von Humboldt, as the species richness increasing gradually, the exploited R will also increases. This is due to the availability of the natural resources also increasing with the uh, with the support diversification. Right, आप इसको भी नोट कर सकते हैं, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम आगे चलेंगे, डिस्कस करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फाइव को। हमारा पांचवा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, तो फिफ्थ क्वेश्चन हमारे सामने आ गया, राइट। फिफ्थ क्वेश्चन हमारे सामने आ गया। क्या कहता है ये फिफ्थ क्वेश्चन? कहता है कि Is it possible that the productivity and diversity of a natural community remains constant over a time period of say uh, 100 years? देखिए क्वेश्चन काफी सिंपल uh, है। कह रहा है कि is it possible that productivity and diversity of the natural community remains constant over a period of say 100 years? कहने का मतलब है कि दो तीन चीजें इसमें ध्यान रखने लायक है। एक तो ये बात कर रहा है सौ सालों की, ठीक है, सौ साल काफी ज्यादा होता है, ठीक है। दूसरी चीज कि क्या ये मुमकिन है कि जो प्रोडक्टिविटी है और जो डाइवर्सिटी है हमारे नेचुरल कम्युनिटी कम्युनिटी का, वो करीब करीब एक सौ सालों तक वैसा ही रहेगा जैसा आज है। तो इसके कहने का मतलब है कि क्या फॉर एग्जांपल जैसे कि अभी चल रहा है 2023 में हम आ चुके हैं, 2023 का आ, साल चल रहा है और एक समय पहले, आज से 100 साल पहले चले तो 1023 का टाइम था। तो कहने का मतलब है कि जैसा नेचुरल अवेलेबिलिटी, जैसी डाइवर्सिटी, जैसी प्रोडक्टिविटी सन 1023 में थी, क्या आज, सॉरी ये कुछ गलत हो गया ना, बहुत ही ज़्यादा गलत हो गया, ऐसे नहीं, 100 साल पहले हमें जाना है तो हम कहाँ चलेंगे, 1923 पे हम चलेंगे, ये होना चाहिए, राइट। 1923 पे चलेंगे, ये 100 साल पहले की बात है, हम हज़ार साल पहले आई थिंक कि जा चुके थे। <laughs> तो यहाँ पर है कि 1923 की बात है, तो 1923 में जिस तरीके का नेच-, जितना नेचुरल रिसोर्स हमारे पास था, जो नेचुरल अवेलेबिलिटी हमारे पास थी, जिस तरीके का डाइवर्सिटी, biodiversity हमारे पास था, जो उस समय की प्रोडक्टिविटी थी, क्या आज 2023 में वो वैसी ही है? तो हमारा आंसर हुआ कि नहीं, इन 100 सालों में काफ़ी कुछ बदल चुका है, इन 100 सालों में बहुत कुछ बदल चुका है, क्योंकि इन 100 सालों में जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। 100 सालों में बढ़ता हुआ पॉपुलेशन, दो तीन चीज़ें हम इसको मेंशन करना चाहेंगे। एक, हम लेकर के चलेंगे अपने पॉपुलेशन को, ध्यान में रखेंगे। दूसरी चीज जो हम ध्यान में रखने वाले हैं पॉपुलेशन के बाद, वो है हमारे साइंस का डेवलपमेंट। हमारे साइंस के डेवलपमेंट ने हमें बहुत कुछ दिया है, लेकिन हमारा ये जो साइंस है ये हमारे नेचर को बहुत परेशान भी करता है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर हम लोग चलते हैं, अगर थोड़ी इंजीनियरिंग की बात कर लें तो हमने बहुत सारे मोटर्स को डेवलप किया। समय के साथ हमने क्या किया, समय के साथ हमने बड़ी बड़ी गाड़ियां बनाना शुरू किया, हमने ऐसे व्हीकल्स बनाए। खैर अब तो क्या है कि सोलर एनर्जी का यूज़ करके लाइक व्हीकल्स बन रहे हैं, तो वो सारी अच्छी चीज़ें हैं। लेकिन एक समय ऐसा था ना कि हमारे पास जो फॉसिल फ्यूल्स थे हमने उस पर डिपेंडेंट व्हीकल्स बनाए। एज अ रिजल्ट क्या हुआ, वहाँ से तो उन नेचुरल रिसोर्स को हमने यूज़ करना शुरू किया। समय के साथ वो नेचुरल रिसोर्स कम होता जा रहा है आज के समय में। दूसरी चीज़ है, एक तो नेचुरल रिसोर्स का कम होना और दूसरी चीज़ ये है कि हमारे एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन का बढ़ना। पॉइंट ये है कि हमारे इस धरती से प्लांट का जाना, मतलब जो हमें ऑक्सीजन दे रहा था और जो कार्बन है उसको वो रिसीव कर रहा था, कार्बन डाइऑक्साइड को ले रहा था, जो हमारे लिए, जो हमारे यूज़ का नहीं है उसको वो ले रहा था, और जो हमारे यूज़ की चीज़ें थी वो हमें दे रहा था, तो हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल था इन सारी चीज़ों का जाना। तो सौ साल पहले जैसी बातें थी वो अब तो बिल्कुल भी नहीं है। एक सौ साल बहुत बड़ा टाइम होता है। वही कह रहा है कि no, it is not possible to keep constant the productivity, uh, productivity and natural community over 100 years. This is because with time the population size increases, resulting in the depletion of the availability of resources. बहुत ही कॉमन, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान। एक बार समझ लिया, अब इसको कभी भूलने लायक नहीं है, क्योंकि इसमें ऐसा बहुत बड़ा कोई साइंस नहीं है। यहाँ पे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे यहाँ पे पूरा होता है। आगे चलेंगे, बढ़ेंगे और देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। उससे पहले आप इसको नोट कर लो, एक छोटा सा स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम आगे चलते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, देखते हैं हमारा छठा सवाल हमसे क्या कह रहा है। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, कहता है कुछ ऐसा कि there is greater biodiversity in tropical sub tropical regions than in the temperate region, explain. देखिए बहुत ही आसान है ये भी क्वेश्चन, इसमें थोड़ा सा पिछले कुछ क्वेश्चंस के मुकाबले थोड़ा सा हमें देखना है, बहुत ज्यादा इसमें भी नहीं देखना है। ये भी आप बहुत अच्छे तरीके से आप इसको अपने लैंग्वेज में बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हो अगर आपने इसको समझ लिया। और अभी आप अगर इसको समझ लेते हो और इसके बाद अगर यही क्वेश्चन मैं आपको बोलूं कि इसको लॉन्ग आंसर टाइप फॉर्मेट में अगर आप आंसर लिख के दो तो भी आप लिख दोगे, ये बिल्कुल गारंटी है, गारंटी है हमारी, है ना। तो इस गारंटी के ऊपर थोड़ा काम करते हैं और एक बार सवाल को रीड करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा कुछ कह रहा है कि there is a there is greater, अंग्रेजी थोड़ी डिस्टर्ब कर दे रहा है तो फिलहाल क्या है कि देयर इज ग्रेटर biodiversity, तो biodiversity ग्रेटर है कहां पर ज्यादा है भाई साहब, तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में ज्यादा है। अच्छा क्या कह रहे हो आप, तो हम कह रहे हैं ना कि ये जो हमारा ट्रॉपिकल या फिर हम बात कर लें अपने सब ट्रॉपिकल रीजन की, तो यहाँ पर यहाँ पर जो है हमारा biodiversity Biodiversity जो है वो यहाँ पर काफी ज्यादा रिच है। और वहीं अगर हम इसको कंपेयर करें, ऐसा मैं नहीं बोल रहा कि टेम्परेट रीजन में, या क्वेश्चन नहीं बोल रहा है कि टेम्परेट रीजन में ये कम है, हाँ टेम्परेट रीजन में मुकाबले किसके, ट्रॉपिकल रीजन के हमें Biodiversity कम देखने को मिल रहा है। क्या है दूसरा हमारे पास, तो दूसरा है हमारे पास टेम्परेट रीजन। आंसर आप खुद दे दोगे, इसका मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो हम इसको इसका बिल्कुल अभी जो है ना पोस्टमार्टम टाइप करने वाले हैं इसका। तो इसमें हमें कम देखने को मिल रहा है जब हम इसे कंपेयर करते हैं, तो ऐसा क्यों है, दो तीन चीजों पे ध्यान देना है। कहता है <clears throat> हमारा यहाँ पे लिखता है कि greater biodiversity is found in the tropics and sub tropics because its latitude gradient which is located near the equator. अब यहाँ पर देखिए कि हमारा अर्थ यहाँ पे है, इसके बीचों बीच क्या हो रहा है, तो बीचों बीच यहाँ पर क्या है, तो ये जो लाइन हमने बनाया ये इक्वेटर हमने बनाया। इक्वेटर के पास होने से क्या होता है, इसके पास जो है वो रिसोर्सेज ज्यादा हैं। एज अ रिजल्ट यहाँ पर क्या है, इक्वेटर के पास क्या है कि अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो बहुत ही ज्यादा टेम्परेचर हमें यहाँ देखने को मिलता है। कंपैरेटिवली जैसे ही हम पोल की तरफ बढ़ते हैं हमारा टेम्परेचर डाउन हो जाता है, इक्वेटर की तरफ हम बढ़ते हैं, अगर हम इस डायरेक्शन में आएंगे तो हमें टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखेगा, और वहीं अगर हम इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हमें टेम्परेचर घटता हुआ दिखेगा। वहीं इसके नीचे की बात करें तो अगर हम इस डायरेक्शन में आएंगे तो टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखेगा, और अगर हम इस डायरेक्शन में जाएंगे तो घटता हुआ दिखेगा, पोल की तरफ घटेगा, बीचों बीच इक्वेटर पे आएंगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि ये जो इक्वेटर है, अगर आप एक बॉल लेके समझने की कोशिश करो तो उसका जो सबसे सबसे बाहर निकला हुआ जो पार्ट है, वो पार्ट जो सबसे बाहर में निकला हुआ है, वहां से एक लाइन को खींच देना एंड वो इक्वेटर होता है। जैसे कि आप क्रिकेट बॉल को आपने देखा होगा, क्रिकेट बॉल को आप देखते हैं तो उसका एक आ, उसमें एक पॉइंट से जहां से उसमें सिलाई की गई होती है, तो उसको ही एज्यूम करके यहाँ पे रख दो, और वो जो सिलाई है आपको दिखेगा कि उस बॉल का सबसे आउटर मोस्ट पार्ट है और वो सबसे बाहर निकला हुआ पार्ट है, तो वो सन से सबसे ज़्यादा नज़दीक है। सो that is why हम कह रहे हैं कि यहाँ टेम्परेचर जो है वो सबसे ज़्यादा है, है ना, वहाँ टेम्परेचर जो है वो सबसे ज़्यादा है। तो इस एरिया में हमें क्या देखने को मिलता है, तो because of the latitude gradient, जो ये इक्वेटर के नज़दीक है, यहाँ पर रिसोर्सेज ज़्यादा हैं, तो यहाँ पर हमें Biodiversity जो है वो ज़्यादा देखने को मिलता है at in comparison to temperate region, temperate region के मुकाबले। ठीक है, टेम्परेचर यहाँ पर ज़्यादा है तो यहाँ पर क्या है, बारिश वगैरह भी हमें देखने को मिल रही है, पानी भी अवेलेबल है, सनलाइट भी अवेलेबल है और भी रिसोर्सेज अवेलेबल है। जो यहाँ के सॉइल्स हैं उनमें थोड़ा हमें मिनरल्स वगैरह ज़्यादा है तो प्लांट स्पीशीज ज़्यादा हैं, उससे उसके उससे रिलेटेड क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर थोड़े ज़्यादा हैं। तो कुल मिला के ये जो पूरे Biodiversity है ये यहाँ पे ज़्यादा है। वही यहाँ पर कहना है कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में हमें Biodiversity थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है मुकाबले टेम्परेट रीजन के। आसान सवाल नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में डिस्कस करेंगे कि हमसे क्या पूछा जा रहा है। ये आ गया हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या कहता है कि why are the conventional methods not suitable for the assessment of biodiversity of bacteria. तो कन्वेंशनल मेथड जो है वो सुटेबल नहीं है। क्यों सुटेबल नहीं? नहीं, कन्वेंशनल मेथड सुटेबल होता है सर, लेकिन यहां पर ये कह रहा है कि ये सुटेबल नहीं है। अच्छा, सुटेबल नहीं है तो किसके लिए सुटेबल नहीं है? तो for the assessment of biodiversity of bacteria. तो बैक्टीरिया के लिए ये सुटेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा इसके बारे में हमें जांचना परखना, क्योंकि इसको नेकेड आई से तो हम देख नहीं सकते, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, काफी छोटा होता है। तो एक तो रीजन हम ये दे सकते हैं कि it is very difficult to distinguish bacteria morphologically through our naked eye. तो मॉर्फोलॉजिकली अगर हम इसको डिस्टिंग्विश करना चाहें अपने नेकेड आई से तो इट्स नॉट पॉसिबल. बैक्टीरिया की बात करें तो हम जानते हैं कि बैक्टीरिया रॉड शेप के भी होते हैं, बैक्टीरिया जो है विब्रियो शेप के भी होते हैं, बैक्टीरिया की बात करें तो स्फेरिकल शेप के भी होते हैं, मतलब बैक्टीरिया के अलग अलग शेप हैं, अलग अलग उनका स्ट्रक्चर है। तो मॉर्फोलॉजिकली अगर हम उनको चाहें कि डिस्टिंग्विश कर दें तो ये बहुत ही मुश्किल होगा हमारे लिए, क्योंकि वो नेकेड आई से नहीं दिखता है, राइट। तो एक तो ये हमारे पास रीज़न है कि ये कन्वेंशनल मेथड जो है वो बैक्टीरिया के लिए थोड़ा मुश्किल है, है ना, इज़ नॉट सुटेबल है, सुटेबल नहीं है, मुश्किल है तो सुटेबल नहीं है, तो हम कोई दूसरा मेथड अपनाएंगे ना। फिर कह रहा है कि there are bacterias which can not be cultured in the normal media, so it can difficult to study for the study their biochemistry. अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि हमने देखा है कि हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्टडी करने के लिए कल्चर करते हैं, हम लैबोरेटरीज में एक कल्चर मीडिया तैयार करते हैं। एक कल्चर मीडिया जो हम इस तरीके से तैयार करते हैं, इस कल्चर मीडिया में हम कुछ ऐसा इन्वायरमेंट रखते हैं जिस एनवायरनमेंट में इस बैक्टीरिया का ग्रोथ जो है सो अच्छे तरीके से हो सके। ना सिर्फ बैक्टीरिया, हम किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ के लिए भी जो कल्चर तैयार करते हैं, हमारा मुद्दा यही होता है कि हम उसको एक आर्टिफिशियल एक ऐसा एनवायरनमेंट दे दें जिसमें उसका ग्रोथ जो है वो आसानी से हो सके। लेकिन इसमें भी कुछ बैक्टीरिया जो हैं वो इतने बदमाश हैं, दुष्ट किस्म के हैं कि वो जो है वो यहाँ पर भी हम किसी भी तरीके से हम उनको कल्चर करना चाहें तो यहाँ पर भी वो कल्चर हम उनको नहीं कर पाते हैं। तो उनको जब हम कल्चर नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए भी तो उनकी स्टडी करना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक तो ये रीज़न है।
राइट। कि फॉर एग्जांपल कोई दो बैक्टीरियाज हैं, ठीक है, दो बैक्टीरिया को हमने लिया, एक बैक्टीरिया आसानी से उसका कल्चर हो गया, हमने उसके बारे में जाना, परखा, जांचा, उसकी बायोकेमिस्ट्री को पूरे अच्छे तरीके से देखा, लेकिन दूसरा जो नहीं हो रहा है हम उसके बारे में कैसे पता लगाएंगे? तो वही कह रहा है कि it's, uh, it's a little difficult, it's not suitable. The culture media can easily get contaminated with the other non bacterial organisms also. ये भी एक रीज़न है, ये भी एक रीज़न है कि हमें एक तो चीज़ है कि हमें, आ, हमें जो यहाँ का माहौल होता है ना, इन लैबोरेटरीज का, बहुत स्टेराइल होता है। कहने का मतलब है कि यहाँ पर किसी तरीके के माइक्रोब का इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। ऐसे तो हम जान रहे हैं कि हम अपने हाथों को धो लेंगे, हम रूम की साफ़ सफाई रखेंगे, जो हमारा लैबोरेटरीज है हम उसको बहुत ही क्लीन रखेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या है, ऐसे जो हम जिस चीज़ों को देख सकते हैं अपनी आंखों से, हम उसके अकॉर्डिंग हम उसको साफ रखने की कोशिश करते हैं, और रखा भी जाता है, सिर्फ कोशिश तक ये बात सीमित नहीं होती है, इसको रखा भी जाता है। लेकिन अगर हम बात करें थोड़ा सा और इस, एक स्टेप आगे चले तो हमें दिखता है क्या कुछ ऐसा कि बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, अदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, तो लाइक वायरस हो गया हमारे पास, प्रोटोजोन्स हैं हमारे पास, और भी दूसरे माइक्रोब्स हैं, उनके कारण क्या होता है कि इन्फेक्शन हो सकता है, राइट। तो उनके कारण इन्फेक्शन अगर होगा तो वो इसके कल्चर को ये डिस्ट्रॉय कर सकता है, तो स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करने की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी कभी-कभी क्या होता है कि वो कल्चर जो है वो कंटामिनेट हो जाता है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसके कारण हम कह सकते हैं कन्वेंशनल मेथड जो है is not suitable for the assessment of biodiversity of bacteria. कैसा था क्वेश्चन? हमारे हिसाब से बहुत ही आसान था, मुश्किल नहीं था। इसको आप नोट कर सकते हैं, इसको भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, देखते हैं कि हमारा आठवां सवाल हमसे क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर एट आ गया हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर एट हमसे कहता है कुछ ऐसा कि what criteria should one use in categorising species as threatened. ठीक है, ये भी आसान सा क्वेश्चन है। कह रहा है कि क्या क्राइटेरिया हम लेंगे should one use in categorising species as threatened. ठीक है, हम इसका क्या आंसर कर सकते हैं? तो स्पीशीज जो है कोई है वो बहुत ही खतरे में है, खतरे में है, खतरे में है मतलब कि कुछ समय के बाद उसकी संख्या बहुत, उसकी संख्या जो है वो धीरे धीरे उसकी संख्या घटती जा रही है और हो सकता है कि आने वाले समय में इस धरती से गायब हो जाए, इंडेंजर्ड स्पीशीज की कैटेगरी में चला जाए और फिर हो सकता है कि वो, वो एक्सटिंक्शन में चले जाए, मतलब वो खतरे के निशान पे चल रहा है। हम कैसे जानेंगे, कैसे उस चीज़ को हम समझेंगे कि वो खतरे के निशान के ऊपर चल रहा है? तो एक तो चीज़ है कि फॉर एग्जाम्पल कि अगर, अगर ये कोई जंगल है और इस जंगल में कोई एक कोई एक वाइल्ड एनिमल है, समझने के लिए सीधा सीधा हम ऐसे नाम ले लेते हैं, तो कोई वाइल्ड एनिमल, वाइल्ड एनिमल इसमें रहता है, कोई वाइल्ड एनिमल का कोई एक स्पीशीज जो है वो इस जंगल में रहता है। आज से करीब सौ साल पहले की बात है कि सौ साल पहले क्या था कि सौ साल पहले इसी जंगल में वो स्पीशीज जो था उसकी संख्या करीब पाँच हजार थी। उसकी संख्या कितनी थी? पाँच हजार साल थी। दस साल के बाद हमें देखने को मिला, धीरे धीरे समय घटता गया और ये कहानी हमें कब देखने को मिला तो सौ Years ago, 100 years ago. फिर हम जब 50 साल पहले की अगर हम बात करें, 15 इयर्स अगो पहले की अगर हम बात करें, तो हमें इसकी संख्या जो है ना वो करीब करीब जो है वो 4000 हमें देखने को मिला। समय बीता, अगर हम 25 साल पहले की बात करें तो हमें बहुत ज़्यादा इसमें इसकी संख्या में आ, आ, मतलब इसकी संख्या जो है वो ना घटती हुई दिखाई दी। उसके बाद ये हमें 25 साल पहले कैसा था ना कि ये सीधा हमें 2000 देखने को मिला। 2000 बहुत कम हो गया, हमारा थोड़ा ग्राफ गड़बड़ हो जाएगा, 4000 ले लेते हैं। फिर हमें 2000, इसमें हमें 2500 देखने को मिला। फिर अगर हम 15 साल पहले की अगर हम बात करें, 15 ईयर्स अगो की बात करें, तो हमें इसकी संख्या जो है करीब वो हमें 1500 पे दिखाई दी। और अगर हम 10 साल पहले की बात करें तो ये हमें 1000 के आसपास था, ये 900 से 1000 के बीच में कुछ था, है ना। और अगर हम लोग 5 साल पहले की बात करें तो ये हमारे पास जो है वो करीब 400 से 600 हमें देखने को मिला। और इसी प्रेजेंट ईयर की अगर हम बात करें तो अभी हमारे पास ये करीब 200 से 300 के पास हमें देखने को मिल रहा है। मतलब समय के साथ इसका पॉपुलेशन कितना घटता चला जा रहा है। तो हमें कह रहे हैं कि भाई ये स्पेशीज तो डेंजर में है, हो जाएगा ये अभी इंडेंजर्ड स्पीशीज की कैटेगरी में गिरेगा, कुछ समय के बाद धरती से गायब होने वाला है, खतरा मंडरा रहा है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा। तो हमें कैसे पता चलेगा? एक तो है कि रेट ऑफ पॉपुलेशन डिक्लाइन, इसका जो पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे गिरता रहेगा। गिरता हुआ पॉपुलेशन हमें ये इंडिकेट करेगा कि भाई इसका ये जो कैटेगरी है इस स्पेशीज की, ये भाई खतरे में है, इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। और इसी चीज़ को जाना गया था, समझा गया था, और हमारे देश में जो हमारा नेशनल एनिमल जो है टाइगर, इसकी घटती हुई संख्या को फिर से बढ़ाया गया। टाइगर एक्शन प्लान जो हमारे पास था, टाइगर्स को जो बचाया गया है, तो वो एक बहुत ही लाइव एग्जाम्पल है। यहाँ हम स्पीशीज़ करके बात कर रहे थे और फिर अभी हम इसको अगर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की बात करें तो हम इसमें टाइगर को रख सकते हैं। एक समय इसकी स्पीशीज़, इसकी संख्या ज़्यादा थी, समय के साथ ये घटता चला गया। घटा क्यों? क्योंकि बीच में बहुत एक ट्रेंड चला था लाइक कि टाइगर हंटिंग का। तो टाइगर हंटिंग के कारण लोग निकलते थे, एक साथ किसी ने 2 4 5 10 टाइगर को मार दिया, फिर अगले महीने निकले हंटिंग पे तो फिर कुछ ग्रुप जाता है टाइगर को हंट करता है। तो इस तरीके से टाइगर्स को मारा जा रहा था, तो फिर कुछ रूल्स लाए गए जिसके बाद उसको रोका गया। तो ये हमारे पास एक एग्जाम्पल है। कहता है the habitat is being modified और डिस्ट्रॉयड, प्रेडेटर और पोचर एक्टिविटीज आर इंक्रीजिंग. तो ये सारे कुछ चीज़ें हैं जिसके बाद हम कह सकते हैं कि ये स्पीशीज जो है वो खतरे में है, राइट। आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 9 को डिस्कस करेंगे। नोट आप कर सकते हो, इसको नोट कर सकते हो, ये जगह आपको दे दिया है ना, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। नाइन्थ क्वेश्चन हमारे सामने क्या कह रहा है? कहता है कि what could be the possible explanation for the greater vulnerability of amphibians to extinction as compare to other animal groups. अब देखिए, कहने का मतलब है कि बात कर रहा है ये क्या कि एम्फीबियंस का, ठीक है। एम्फीबियंस वो एनिमल्स जो कि एम्फीबियंस वो हैं जिनकी जो पानी में भी हैं और जो लैंड पे दोनों जगह ये सरवाइव कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें ये क्वेश्चन का डिमांड है कि इन एम्फीबियंस जो हमारे पास हैं, what could be the possible explanation for the greater vulnerability of amphibians to extinction. तो ये, ये जो हैं ये एक्सटिंक्शन की तरफ जा रहे हैं as compare to the other animal group. अब देखिए क्या है, इसको एक तरीके से समझ सकते हैं। एक तो यहाँ पर एक रीजन दिया कि the major cause of extinction of amphibians is climate change, climate change होना एंड डिजीज को एंड एक डिजीज होना जिसका नाम है काइट्रीडियोमाइकोसिस, इस डिजीज के कारण। और चीज़ें हम जैसे समझ सकते हैं कि एक समय पूरा का पूरा लाइफ जो था वो हमारे पानी में सीमित था, समय बढ़ता गया, पूरे तरीके से पानी से निकल करके आया और कुछ हमें लिविंग ऑर्गेनिज्म मिले जो पानी में भी सर्वाइव करते थे मैक्स टाइम एंड एक स्मॉल अमाउंट ऑफ टाइम वो लैंड पे भी स्पेंड कर सकते थे। फिर हमारे पास कहानी आगे बढ़ी कि मैक्सिमम टाइम वो लैंड पे स्पेंड करते थे एंड कुछ समय अगर उनको पानी में छोड़ा जाए तो भी वो कोई मैटर नहीं करता, वो उधर भी सर्वाइव कर लेंगे। फिर हमारे तरह जो है वो कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म आए जो कम्प्लीटली वो लैंड पे सर्वाइव करते हैं। अगर आपको बोला जाए कि चलो एक साल से धरती पे हो, अब एक आध दिन तुम समुद्र में से घूम के आओ या फिर पानी में रह के आओ, तो इट्स नॉट पॉसिबल, राइट, क्योंकि पानी में हम सांस ही नहीं ले पाएंगे। पानी में का कहने मतलब है कि आपको पूरी तरीके से पानी में रहना है। तो क्या है कि इस तरीके का एक इवोल्यूशन भी है जो बेटरमेंट की तरफ जा रहा है। This is one of the reason इसके एक्सटिंक्शन का हम कह सकते हैं, राइट। इसको भी आप नोट कर लो। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा क्या कहता है हमसे, तो क्वेश्चन नंबर टेन कहता है कि how do scientist extrapolate the total number of species on earth. Question बहुत आसान है, कह रहा है कि how do scientist extrapolate the total number of species on earth. So they make a statistical representation. Scientist की बात करें तो दो, दो क्या, दो चीजें हैं। एक तो अगर हम पहले बोले तो एक पॉइंट तो ये हो सकता है, एक पॉइंट तो हमारा ये हो सकता है कि कोई न्यू स्पीशीज, किसी न्यू स्पीशीज की डिस्कवरी हुई है, किसी न्यू स्पीशीज की क्या हुई है, डिस्कवरी हुई है, तो एक ये चीज हो सकता है। दूसरा कि वो एक स्टैटिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं, कहाँ तो temperate tropical regions and then calculate the gross estimation of the total number of biomass in this, biomass of this species. क्या करते हैं वो एक स्टैटिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू ये काम करते हैं। किस चीज़ का करते हैं, तो temperate tropical region, temperate region and tropical region का एक स्टैटिकल रिप्रेजेंटेशन डेटा वो तैयार करते हैं। फिर कैलकुलेट किया जाता है, calculate the gross estimation of a total number of the biomass of the species. तो ये सारे कुछ तरीके हैं स्टैटिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू किया जाता है। uh, इसको भी आप नोट कर लो, इसको भी आप स्क्रीनशॉट निकाल लो। फिर हम आगे चलेंगे अपने अगले सवाल क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ, देखेंगे कि हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन हमसे क्या पूछ रहा है। ठीक है, तो ये आ गया हमारे सामने हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्या कहता है हमारा क्वेश्चन नंबर 11? तो कुछ ऐसा कहता है कि human benefit from the diversity of life, human benefit from the diversity of life, give two examples. तो ह्यूमन जो है वो इस जो ये जो डाइवर्सिटी है, biodiversity है, इससे काफ़ी कुछ फायदेमंद, इससे इसको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल रहा है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये इस biodiversity से ले रहा है। दो एग्जाम्पल हमसे पूछा गया है, अनेकों एग्जाम्पल हम गिनवा सकते हैं। फिलहाल दो एग्जाम्पल्स की बात है तो चलो ठीक है। एक तो है कि हम इंसान जो है वो हेटेरोट्रॉप है भाई, तो हेटेरोट्रॉप है तो हमें चाहिए खाना, कहाँ से लेंगे? दूसरे पे डिपेंडेंट है। किस पे डिपेंडेंट है? या तो किसी ऑटोट्रॉप पे डिपेंडेंट है या किसी दूसरे हेटेरोट्रॉप पे डिपेंडेंट है। ऑटोट्रॉप कहने का मतलब है कि हम प्लांट वगैरह से अपने फूड को ले लेते हैं, जैसे राइस हो गया, वीट हो गया, मेज हो गया, बार्ली हो गया, अलग अलग वेजिटेबल्स है, फ्रूट है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अगर हम नॉन वेजिटेरियन है तो हम चाहेंगे कि अपना खाना जैसे ले ले, अगर कोई अंडा खाता है, किसी को फिश पसंद है, किसी को क्या है कि किसी को चिकन चाहिए, किसी को मटन चाहिए, कोई लोबस्टर खा रहा है, तो इस तरीके के बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनको एज अ फूड यूज़ किया जाता है। तो कहने का मतलब है कि ये सारे अदर लिविंग्स को हम आ, क्या कह रहे हैं, यूज़ में ला रहे हैं अपने पेट को भरने के लिए। तो वही कहने का मतलब है कि इस biodiversity से हम फ़ायदा तो बहुत कुछ ले रहे हैं, फ़ायदा तो इस biodiversity से हम उठा ही रहे हैं। तो ह्यूमंस जो हेटेरोट्रॉप हैं वो अपने फूड के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट है। They are dependent on the natural resources. Amazon Amazon rain forest provides about 40% of oxygen to humans and the other sources are diatoms. तो एक तो ये रीजन हो गया। दूसरे पॉइंट में कहता है कि जैसे food like cereals, pulses, fruit, it all uses used to come from the plants, even tannins, lubricants, dyes, resins, perfumes, ये सारी चीजें हम इसी नेचर से प्राप्त करते हैं। इसके बाद की बात और अगर हम चीजें करें, फॉर एग्जांपल कि बहुत सारी डिजीजेस हो रही थी, बैक्टीरियल डिजीज था, बैक्टीरियल डिजीज था तो बैक्टीरिया से लड़ने के लिए एंटीबायोटिक की जरूरत थी, हमने निकाल लिया किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म से। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें इस तरीके की एन नंबर ऑफ थिंग्स है जो हम करते हैं नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करके। इस biodiversity से हम बहुत सारा फ़ायदा हम इंसान उठा रहे हैं। ठीक है, आसान क्वेश्चन था, इसको भी आप नोट कर लो, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल लो। फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ, देखते हैं कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है, राइट। तो आगे चलते हैं, देखते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 12 को। बारहवां सवाल हमसे क्या बोल रहा है। तो ये रहा हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 का कहना है कुछ ऐसा कि list any two major causes that causes other than anthropogenic cause of the loss of biodiversity. तो दो मेजर कॉजेज हमें बताने हैं लॉस ऑफ biodiversity का। क्वेश्चन नंबर 1 में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है इसको। तो दो मेजर कॉज में एक हम रख सकते हैं कि habitat loss and fragmentation, which is an important cause for the extinction of plant and animals and over exploitation of natural resources by human beings. ठीक है, और हमारे पास एक को को एक्सटिंक्शन भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके मदद से, जिसके कारण से, मदद नहीं, कोई अच्छी चीज़ नहीं है, जिसके कारण से क्या हो रहा है कि हमें biodiversity में लॉस देखने को मिल रहा है, राइट। biodiversity में हमें लॉस देखने को मिल रहा है।
फाइन, आगे चलें क्वेश्चन नंबर 13। तो ये रहा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13, कहता है कि, uh, what is an, uh, endangered species, what is an endangered species, give an example of endangered plant and animal species each. ठीक है, तो इंडेंजर्ड क्या होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसा कि हमने कई बार डिस्कस किया कि वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जिन, जिनकी संख्या दिन प्रतिदिन घटती चली जा रही है और एक समय के बाद ऐसा लग रहा है कि वो पूरी तरीके से गायब हो जाएंगे, उनको हमने इस कैटेगरी में रख दिया है। एग्जाम्पल की बात पूछ रहा है, give an example of an endangered plant and animal species each. तो हम कहेंगे an endangered species is a species which has been categorized as very likely to be become extinct shortly. Asian elephant estimation 4000 से 5000 अभी बचा हुआ है, हो सकता है कि बहुत जल्दी ये खत्म हो जाए। चालीस हज़ार से पचास हज़ार बहुत ही कम संख्या होता है यार, चालीस पचास हज़ार तो एक शहर में इससे ज़्यादा इंसान रहते हैं, तो मतलब, अ, बहुत ही कम हो गया ये संख्या। Bengal tiger estimation is 2500 remaining, ये भी बहुत कम है। ड्रोसेरा इंडिका जो है, अ, इसको थोड़ा, अ, इसको इटैलिक्स में होना चाहिए था, बट ठीक है, अंडरलाइन कर दिया हमने। तो ये सारे कुछ स्पीशीज हैं एनिमल्स के हैं, ये प्लांट के, तो मतलब एक्सटिंक्शन के कगार पे खड़े हैं, संख्या इनकी बहुत कम हो चुकी है, है ना। नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकाल लो, आसान आसान क्वेश्चन है। फिर हम आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 हमारा हमसे क्या कह रहा है, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 का कहना है कुछ ऐसा कि what are, uh, sacred groves and their role in biodiversity conservation. तो सैक्रेड ग्रूव्स क्या होते हैं और biodiversity and conservation में इनका क्या रोल है। तो सैक्रेड ग्रूव्स जो हैं ये पाए जा रहे हैं खासी एंड जैंतिया हिल्स में, कहाँ के, तो Meghalaya, Aravalli hills of Rajasthan, western Ghat regions में, कर्नाटका के वेस्टर्न घाट रीजन्स में एंड महाराष्ट्र में, the Sarua and many more. It is a type of, uh, in situ conservation. ये क्या है, तो ये इन सीटू कंजर्वेशन है जहां पर हम क्या करते हैं, प्लांट्स को हम लोग, where plants are save for the sacred groves of, uh, Meghalaya. तो यहाँ पर हम लोग प्लांट्स का क्या करते हैं, प्लांट्स को बचा करके रखते हैं, उनके स्पीशीज को बचा करके रखते हैं। तो एक काइंड ऑफ कैसा है कि हमने यहाँ पर हमने क्या किया कि इन सीटू कंजर्वेशन है, तो हमने यहाँ पर प्लांट्स को क्या है कि वहाँ पर बचा करके रखा है। तो इससे क्या हो रहा है कि, अ, biodiversity कंजर्व हो रहा है। तो वही है कि इस तरीके से हम biodiversity and conservation हम कर पाते हैं। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर 15 को कि हमारा क्वेश्चन नंबर 15 हमसे क्या कह रहा है, राइट।
ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 का कहना है कुछ ऐसा कि suggest a place where one can go to study coral reefs, mangrove vegetation and estuaries. ठीक है, कह रहा है suggest a place where one can go, जहां पर वो जाकर के coral reef, mangrove, mangrove vegetation सबको बारे में वो पढ़ सके, वो सबके बारे में जान सके। तो कह रहा है coral reefs are found in the oceanic places, mangrove vegetation and estuaries are found in the coastal areas and it is also present near the ocean. So I suggest Australia. Australia study coral reef, mangrove and, uh, and estuaries, just because कि ऑस्ट्रेलिया जो है आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जो चारों तरफ से समुद्र से घिरा है। तो यहाँ पर ये परफेक्ट एरिया आपके पास मिल जाएगा जहाँ जाकर के आप इसके बारे में, इन सब के बारे में देख सकते हो, इन सब के बारे में स्टडी किया जा सकता है, राइट। तो वही कह रहा है इन सब के बारे में, ठीक है। अब भी नोट कर सकते हो इसको, स्क्रीनशॉट ले लेना। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्या कह रहा है, ये रहा क्वेश्चन नंबर 16, कहता है कि is it true that there is more solar energy available in the tropics, explain briefly. ठीक है, तो सोलर एनर्जी जो है वो ट्रॉपिक्स में ज्यादा अवेलेबल है। बिल्कुल हम जान रहे हैं कि ये जो हमने अर्थ बनाया था, बीच से जो इक्वेटर निकल करके गया है, सबसे आउटर मोस्ट है, सन का अवेलेबिलिटी वहां ज्यादा है। तो सन ज्यादा है तो वहां पर क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है सन का लाइट सबसे ज्यादा वहां पहुंचता है, सन के सबसे नजदीक है वो कंपेयर करें हम अर्थ के अदर पार्ट से। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि बिल्कुल यहाँ पर जो है वो सोलर एनर्जी जो है वो ज्यादा देखने को मिलता है। तो वही कह रहा है कि यस, हाँ, tropics indeed uh, possesses more solar energy because sunlight is straight at the equatorial region and on the other side at the polar region sunlight uh, comes in slanting type rays, है ना। तो ये आपको समझ में आ रहा है। तो that is why यहाँ पर क्या है कि सोलर एनर्जी जो है वो यहाँ पर ज़्यादा है इस इक्वेटर के आसपास। अब क्या है कि जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे हमारा ये जो सन का जो ताकत है वो घटता चला जाएगा। ऊपर में हमें बर्फ ही बर्फ देखने को मिलता है, बर्फ ही बर्फ देखने को मिलता है, है ना। इधर साइड ऊपर गया टेम्परेचर घट गया, पोल की तरफ टेम्परेचर घट रहा है, नीचे आ रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है, ऊपर जा रहे हैं घट रहा है, वही है, इधर घट रहा है इधर बढ़ रहा है, कॉमन सी चीज़ है, बहुत आसान है, है ना। नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकाल लो, अगले सवाल पे जंप करेंगे, है ना, अगले सवाल पे जंप करेंगे। आ गए हम अपने अगले सवाल पे। कह रहा है कि what is co extinction, explain with a suitable example. एक साथ दो स्पीशीज का गायब होना, जैसा हमने डिस्कस किया था कि एक साथ दो स्पीशीज का गायब होना, एक दूसरे पे इनकी डिपेंडेंसी इतनी ज्यादा है कि दोनों को अपना लाइफ स्टाइल, दोनों को अपनी जिंदगी जीने के लिए एक दूसरे के सपोर्ट की जरूरत है।
तो उस दो सपोर्ट में से अगर कोई एक भी अगर गायब होता है तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि हमें दोनों गायब होते हुए दिखेंगे। वही कह रहा है कि when a species become extinct, the plant and animal species associated with its obligatory way also become extinct. This, uh, this process is known as co-extinction. An example is, uh, co-evolved plant pollinator mutualism, where extinction of one invariably leads to the extinction to the other. इसके बारे में हमने कुछ क्वेश्चंस पहले डिस्कस किया था, अलग तरीके से इसको पूछ लिया है, इसको भी आप नोट कर लें, आप इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल लें, राइट। काफी आसान क्वेश्चंस हमें देखने को मिले इस वेरी, सॉरी, इस शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में, right, short answer type questions में। तो इस तरीके से कंप्लीट किया है हमने अपने इस चैप्टर से शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो आप अपने डाउट्स को बिल्कुल पूछ सकते हैं, क्योंकि डाउट्स हम पूछेंगे तभी हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, ठीक है। एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए, that is about Magnet Brains, ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन दे रहा है। CBSE English medium, CBSE Hindi medium, different state boards या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स लाइक एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूईटी, सबकी तैयारी कराई जा रही है बिल्कुल ही फ्री में। सारे कोर्सेज के लिए वीडियो लेक्चर्स हमारे यूट्यूब पे अपलोडेड हैं, या फिर आप हमारे ऐप को डाउनलोड करके उन सबको देख सकते हैं। आप विजिट कर सकते हैं W W W dot magnet brains dot com. यहाँ आना है आपको, अपने क्लास को चुनना है, सब्जेक्ट पे जाना है, आ, फिर अपने चैप्टर को चुनना है, लेक्चर्स को चुनना है, वीडियोस को एंजॉय करना है और एग्जामिनेशन में रॉक करना है। तो इन्हीं अच्छे बातों के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, thank you, bye bye.